ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 20 जनवरी 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम कल्याणकारी बाप के बच्चों का कर्तव्य है सर्व का कल्याण करना। बाप का धंधा सो बच्चे का धंधा। बाबा का तो नाम ही कल्याणकारी है, तो हम बच्चों को भी क्या करना है? सर्व का कल्याण करना है। सबको बाप की याद दिलाना और ज्ञान दान देना। कल्याण की विधि क्या है? एक एक आत्मा बच्चे को उसके बाप की याद दिलाना और ज्ञान दान देना। प्रश्न है, बाबा महारथी किन बच्चों को कहते हैं? उनकी निशानी क्या होगी? कई बार ये शब्द सुनते हैं महारथी, तो महारथी कौन? महारथी की निशानी क्या है? तो बाबा कहते जो अच्छी रीति पढ़ते और पढ़ाते हैं, जिन पर सदा बृहस्पति की दशा है। सदा बृहस्पति की दशा किन पर होती? जो सदा बाबा की याद में रहते, कितने भी विघ्न आए पर स्वरूप विघ्न विनाशक का है। जो अपनी और सर्व की उन्नति का सदा ख्याल रखते हैं, जिनको सारे दिन होना रहता कैसे अपनी उन्नति करें और अनेकों का कल्याण करें। जो यज्ञ सेवा में हड्डियां देते हैं, जो बाबा के कार्य में मददगार रहते हैं, वो है महारथी। यज्ञ सेवा में दधीची ऋषि मिसल हड्डियां देने वाले, बाप का राइट हैंड बन हर कार्य संभालने वाले, वो है महारथी। ऐसे महारथी बच्चों को बाबा कहते ये है मेरे सपूत बच्चे। तो महारथी बच्चे का और एक पर्यायवाची क्या हुआ? सपूत बच्चे। बाबा कहते बच्चे तो दोनों प्रकार के हैं, मातेले सौतेले, लेकिन सपूत किन्हें कहेंगे, मातेला किन्हें कहेंगे? जो इस प्रकार राइट हैंड पर ईश्वरीय कार्य संभालते, सदा बृहस्पति की दशा जिन पर रहती, जो अपनी और सर्व की उन्नति का ख्याल करते, पढ़ते और पढ़ाते, यज्ञ सेवा में हड्डियां देते। ओम शांति।
आजकल बच्चे शिव जयंती के लिए तैयारियां कर रहे हैं, है ना। अभी अव्यक्त दिवस की भट्टी पूरी हुई, अब बाबा कहते सर्व को संदेश देना है, शिव जयंती की तैयारी करनी है। कार्ड आदि भी छपाते हैं। बाप ने समझाया तो बहुत बारी है, सारी मुख्य बात गीता पर है। मनुष्यों की बनाई हुई गीता को पढ़ते पढ़ते आधा कल्प नीचे उतरते आए हैं और अब बाबा ने सच्ची गीता सुनाई, सच्चा गीता ज्ञान और राजयोग, जिससे हम मनुष्य से देवता बन रहे हैं। ये भी तुम बच्चे समझते हो, आधा कल्प है दिन और आधा कल्प है रात। कल्प माना पाँच हजार वर्ष, तो आधा दिन आधा रात, पच्चीस सौ वर्ष। सतयुग त्रेता दिन, द्वापर कलयुग रात। अब बाबा टॉपिक देते हैं, उस पर मंथन करना पड़े, है ना। बाबा तो हमें ज्ञान देते हैं, टॉपिक देते हैं, लेकिन मंथन चिंतन करना पड़े। आत्मा के टॉपिक पर, पर भी, बाबा पर भी और सृष्टि चक्र के टॉपिक पर भी बहुत अच्छा मंथन करना पड़े। तुम लिख सकते हो भाई और बहनों, आकर समझो, एक गीता शास्त्र है ज्ञान का, बाकी सब शास्त्र हैं भक्ति के। तो ज्ञान और भक्ति में क्या अंतर है, और भक्ति के शास्त्रों और ज्ञान का शास्त्र मुरली में क्या अंतर है, इस पर अच्छे से स्पष्ट करें। इस टॉपिक पर विचार सागर मंथन करना है। आज सभी मंथन करके अपना अपना सबमिशन देना कि गीता ज्ञान का शास्त्र और भक्ति के शास्त्र में क्या अंतर है। ज्ञान का शास्त्र एक ही है जो पुरुषोत्तम संगम युग पर बेहद का बाप परमपिता परमात्मा त्रिमूर्ति शिव सुनाते हैं, है ना। तो ज्ञान का शास्त्र कब सुनाया जाता? पुरुषोत्तम संगम युग पर। कौन सुनाते हैं? शिव बाबा। और बाबा कहते या तो लिखना है ब्रह्मा द्वारा सुना रहे हैं, तो ये भी बताना है कि पुरुषोत्तम संगम युग चल रहा है और शिव बाबा ये ज्ञान का शास्त्र कैसे सुनाते? निराकार ब्रह्मा बाबा के द्वारा सुनाते, जिससे 21 जन्म सदगति होगी। ज्ञान का फल क्या है? सदगति, वो भी पूरे 21 जन्मों की। ज्ञान की गीता से 21 जन्म का वर्षा मिलता है। फिर तिरसठ जन्म भक्ति की गीता चलती है जो मनुष्यों की बनाई हुई है। अब भक्ति की गीता कब शुरू होती? द्वापर युग में, वो तिरसठ जन्म चलती है। और ये ज्ञान की गीता की प्रारब्ध कितने समय चलती? 21 जन्मों तक। और ज्ञान की गीता किसने सुनाई? शिव बाबा ने। भक्ति की गीता किसने बनाई? मनुष्यों ने।
बाप तो राजयोग सिखलाकर सदगति कर देते हैं, है ना। राजयोग सीखा, पद पा लिया, फिर सुनने की दरकार नहीं रहती। जैसे मेडिसिन पढ़ा, डॉक्टर बना, उसके बाद फिर पढ़ने की दरकार नहीं रहती। इस ज्ञान की गीता से दिन हो जाता है। ये ज्ञान का सागर बाप ही सुनाते हैं, जिससे 21 जन्म गति सदगति होती है, अर्थात 100% पवित्रता सुख शांति का अटल अखंड सतयुगी दैवी स्वराज्य मिलता है। ज्ञान की प्रारब्ध देखो कितनी ऊंची कि पूरे 21 जन्मों का अटल अखंड सतयुगी दैवी स्वराज्य मिलता है, वो भी 100% पवित्रता सुख शांति का। 21 जन्मों के लिए चढ़ती कला होती है, 21 जन्मों तक, है ना। सोचो आत्मा की अवस्था कितनी ऊंची होती, पवित्रता भी तो सुख भी, शांति भी, संपत्ति भी, सब कुछ होता। मनुष्यों की बनाई हुई गीता से उतरती कला होती है। भक्ति की गीता और ज्ञान की गीता पर अच्छी तरह विचार सागर मंथन करना है। ये मूल बात है जो मनुष्य नहीं जानते। तुम लिखते हो त्रिमूर्ति शिव जयंती सो श्रीमद् भगवत गीता जयंती, क्योंकि बाबा तो आते ही गीता ज्ञान दाता ज्ञान सुनाते हैं। सो सर्व की सदगति भवंती। और बाबा कहते हैं जैसे ही ज्ञान बुद्धि में बैठा तो जीवन मुक्ति का रास्ता जैसे शुरू हो जाता, जीवन मुक्ति की राह शुरू हो गई। तो शिव जयंती सो गीता जयंती सो सर्व की सदगति भवंती। ये भी सुना सकते हो कि शिव जयंती सो विश्व में शांति भवंती, है ना। तो बाबा आते हैं तो अच्छे दिन हमारे प्रारंभ हो जाते, हम सुख शांति की दुनिया की तरफ चल पड़ते। मुख्य अक्षर बहुत ज़रूरी है जिस पर ही सारा मदार है, है ना। सदगति, शांति और फिर जयंती, शिव जयंती, ये भी बहुत मुख्य अक्षर है, क्योंकि मनुष्य तो शिवरात्रि मनाते हैं, लेकिन सचमुच निराकार शिव बाबा अवतरित होकर कर्तव्य कर रहे हैं, ये समझाने के लिए शिव जयंती शब्द लिखना पड़े। फिर बाबा कहते त्रिमूर्ति शिव जयंती लिखो, क्योंकि शिव बाबा ब्रह्मा बाप के द्वारा कार्य करते हैं। तो बाबा कहते मुख्य अक्षर लिखना ज़रूरी है।
तो बाबा कहते हैं कि जिस पर ही सारा मदार है, तुम सबको बतला सकते हो कि मनुष्य मनुष्य की सदगति कर नहीं सकते। मनुष्य मनुष्य की सदगति कैसे करे? बाबा कहते बाप टीचर सतगुरु तो एक बाबा है, आत्मा तो बस आपस में भाई भाई है। भाई भाई एक दूसरे को ना पद दिलाते, ना वर्षा देते, ना सदगति करते। हर आत्मा का बाबा से बाप टीचर सतगुरु का संबंध है। भगवान सदगति करने आते हैं, वो भी पुरुषोत्तम संगम युग पर। एक तो बाबा ही करते हैं, फिर उसका भी समय निश्चित है। जो अब हो रही है ये भी अंडरलाइन करना है, क्योंकि कई बार सारा ज्ञान सुन लेते हैं, अच्छा पुरुषोत्तम संगम युग पर शिव बाबा आते, लेकिन अभी पुरुषोत्तम संगम युग चल रहा है ये बुद्धि में नहीं बैठता। ये दो तीन पॉइंट्स मुख्य हैं। शिव और कृष्ण की गीता का कॉन्ट्रास्ट तो है ही, है ना। तो बाबा कहते ज़रूर है कि सदगति देने वाली ये जो सच्ची गीता है और जो भक्ति मार्ग की गीता है उसमें अंतर तो बहुत है। त्रिमूर्ति शिव भगवान से संगम पर गीता सुनने से सदगति होती है। ऐसी ऐसी पॉइंट्स पर जब कोई विचार सागर मंथन करे तब औरों पर भी असर पड़े। बाबा ने कहा ना दो तीन बातें मुख्य है, तो गीता ज्ञान दाता, गीता ज्ञान का समय और गीता ज्ञान से प्रारब्ध क्या होती, ये मुख्य अंतर की बात समझानी है। तो बाबा कहते हैं ऐसी ऐसी पॉइंट्स पर जब कोई विचार सागर मंथन करे तब औरों पर भी असर पड़े, क्योंकि कोई भी बात जब विचार सागर मंथन कर स्वयं धारण कर फिर सुनाते हैं तो उसका असर भी बहुत अच्छा पड़ता है। मनुष्य मनुष्य की सदगति कभी कर नहीं सकते। सिर्फ एक ही त्रिमूर्ति परमपिता परमात्मा शिव, जो टीचर भी है सतगुरु भी है, वो इस पुरुषोत्तम संगम युग पर सर्व की सदगति कर रहे हैं। तो बाबा ने हमें समझाया है कि सत बाप, सत टीचर और सत गुरु एक शिव बाबा ही है। इसीलिए बाप के सिवाय मनुष्य मनुष्य को वर्षा नहीं दे सकते, बाप के सिवाय कोई मनुष्य से देवता पद पर नहीं ले जा सकता और बाबा के सिवाय कोई सदगति नहीं कर सकता। कार्ड में थोड़ी लिखत ही हो, कार्ड में बहुत कुछ लिख दे तो मनुष्य रुचि से पढ़ते नहीं हैं, थोड़ी लिखत हो।
ऊपर में लिख देना चाहिए, कलयुगी कौड़ी जैसे पतित मनुष्य से सदगति सतयुगी हीरे जैसा पावन देवी देवता बनने का ईश्वरीय निमंत्रण। कितना सुंदर निमंत्रण है, है ना। कौड़ी, कलयुगी कौड़ी जैसे पतित मनुष्य से सतयुगी हीरे जैसा पावन देवी देवता बनने का ईश्वरीय निमंत्रण। हाँ, देखो बाबा का एक एक अक्षर कितना एक्यूरेट है। ऐसे लिखने से मनुष्य खुशी में आएंगे समझने के लिए, है ना, क्योंकि ये जो यथार्थ ज्ञान होता है ना, ये जैसे जो दैवी कुल की आत्मा होती है उसको एकदम से ये शब्द जो है ये स्ट्राइक करते हैं। सदगति दाता बाप की ही शिव जयंती मनाई जाती है। अब शिव जयंती हीरे तुल्य है, कितना महत्वपूर्ण अवसर है जब सदगति दाता शिव बाबा की जयंती मना रहे हैं। इसका भी महत्व सबको समझाना है। एकदम क्लियर अक्षर हो। मनुष्य तो भक्ति मार्ग में कितने ढेर शास्त्र पढ़ते हैं, माथा मारते हैं, यहाँ तो एक सेकंड में बेहद के बाप से मुक्ति, जीवन मुक्ति मिलती है। अपने को जाना, बाप को पहचाना, तो एकदम से भिखारी से अधिकारी बन जाते। जब बाप का बनकर उनसे नॉलेज लेते हैं तो जीवन मुक्ति अवश्य ही मिलेगी, है ना। बाप को पहचाना माना नेचुरली है कि टीचर से पढ़ना शुरू कर दिया तो स्कूल में एडमिशन तो हो गया ना, तो पता है कि डिग्री तो निश्चित है। पहले मुक्ति में जाकर जैसा पुरुषार्थ किया होगा ऐसे जीवन मुक्ति में ज़रूर आएंगे। मुक्ति में तो सब जाएंगे, लेकिन जीवन मुक्ति में किस पद पर आएंगे वो पुरुषार्थ पर मदार है। जीवन मुक्ति मिलती ज़रूर है, फिर शुरू में आए व पिछाड़ी में आए, बाबा कहते जीवन मुक्ति भी मिलेगी। कोई आत्मा कभी भी स्टेज पर जब परमधाम से उतरती है तो डायरेक्ट दुख में नहीं आएगी। पहले चाहे बहुत काल का चाहे अल्पकाल का सुख तो उसको मिलेगा ही। तो बाबा कहते जीवन मुक्ति में तो सभी आएंगे। पहले जीवन मुक्ति में आते हैं फिर जीवन बंध में, क्योंकि जब पर आत्मा परमधाम से आती तो उसका कोई पाप का खाता नहीं है, तो पहले पहले जीवन बंध नहीं हो सकता।
ऐसे ऐसे मुख्य पॉइंट्स अगर धारण करें तो भी बहुत सर्विस कर सकते हैं, है ना। ऐसे ऐसे पॉइंट्स भी बाबा कहते हैं ना, बाप का भी परिचय देना है और सत्य ज्ञान भी सुनाना है। तो ये भी आवागमन के जो रहस्य हैं वो भी समझाएं तो बुद्धि में बैठे। अगर बाप को जानते हो तो दूसरों को भी परिचय दो, किसको परिचय नहीं देते तो गोया ज्ञान नहीं है, है ना। बाबा कहते हैं जो बच्चे किसी को परिचय नहीं देते तो बाबा कहेंगे इनको आता नहीं है ना। समझानी तो दी जाती है परंतु तकदीर में नहीं है। कल्याणकारी बाप के बच्चे तो कल्याण करना चाहिए ना। बाबा कहते हैं बाप कल्याणकारी तो बच्चे को भी तो कल्याण करना चाहिए, नहीं तो बाप समझेंगे ये कहने मात्र कहते हैं कि हम शिव बाबा के बच्चे हैं, है ना। जैसे लौकिक में भी पिता जो है वो गणित में बहुत अच्छा हो और बच्चा बिल्कुल भी गणित ना जाने तो कई बार कह देता है ना कि पता नहीं ये बच्चा है ना, है तो मेरा पर ये बिल्कुल भी मेरे जैसा नहीं, ऐसा क्यों? तो बाबा कहते हैं ऐसे ही शिव बाप का बच्चा अगर कल्याणकारी ना हो तो बाबा कहेंगे बच्चा ऐसे ही कह रहा है मैं शिव बाबा का बच्चा हूँ। कल्याण तो करते नहीं है ना, तो फिर नाम और काम जो है वो समान नहीं है। कहलाते शिव बाबा के बच्चे और कल्याण ना करे तो बात बनेगी नहीं। साहूकार अथवा गरीब कल्याण तो सबका करना है, ये भी अंडरलाइन करना, क्योंकि आज हर आत्मा पतित दुखी है। चाहे धन का सुख किसी को है भी, लेकिन पतित पने के कारण दुख अवश्य है। तो चाहे साहूकार हो चाहे गरीब, हमें सबका कल्याण करना है। परंतु पहले गरीब उठाएंगे क्योंकि उनको फुर्सत है, उनकी बुद्धि भी फ्री है और वैसे भी थोड़ी फुर्सत है, तो उठाएंगे गरीब, लेकिन हमें सबका कल्याण करना है। ड्रामा में नूंद ही ऐसी है, एक साहूकार अगर अभी आ जाए तो उनके पिछाड़ी ढेर आ जाए, है ना, क्योंकि साहूकारों पर तो बहुतों का प्रभाव होता है, साहूकारों का बहुतों पर प्रभाव होता है, तो इसीलिए एक आएगा तो उनके पिछाड़ी अनेकों आएंगे। अब अगर महिमा निकले तो ढेरों के ढेर आ जाए। बाबा कहते अभी से महिमा निकल जाए, है ना, कि भगवान आए हैं, अभी तो गुप्त है ना, पहचानते नहीं, ढिंडोरा पिट जाए तो फिर तो ढेरों के ढेर आ जाएंगे। लेकिन बाबा कहते फिर तुम पढ़ेंगे कैसे अगर ढेरों आ जाए, इसलिए ड्रामा ऐसा बना हुआ है।
तुम्हारा है ईश्वरीय मर्तबा, तुम अपना भी और औरों का भी कल्याण करते हो। जो अपना ही कल्याण नहीं करते तो औरों का भी कर नहीं सकते। अब मुख्य बात है औरों का कल्याण करने का लक्ष्य तो रखना है, लेकिन पहले तो अपना कल्याण किया होगा, स्थिति ऐसी होगी, समझ ऐसी होगी, अवस्था ऐसी होगी, तब तो जाकर दूसरे का कल्याण करेंगे। बाप तो है कल्याणकारी, सर्व का सदगति दाता, तुम भी मददगार हो ना। तुम जानते हो वो है भक्ति मार्ग की दशा। सदगति मार्ग की दशा एक ही है। जो अच्छी रीति पढ़ते और पढ़ाते हैं उन पर है बृहस्पति की दशा। बाबा कहते दुनिया में तो कहेंगे अनेकों दशाएं होती हैं, है ना, और फिर उनके अलग मापदंड भी बताएंगे, लेकिन यहाँ ज्ञान मार्ग में तो बस एक ही दशा है, है ना, या तो बृहस्पति की या राहु की। <laughs> तो बाबा कहते बृहस्पति की दशा किसे कहेंगे? जब अच्छी रीति पढ़ते पढ़ाते हैं तो कहेंगे बृहस्पति की दशा है, क्योंकि पढ़ने पढ़ाने से बाकी सब कुछ तो वैसे ही प्राप्त हो जाता है, है ना। बाबा की छत्र छाया रहती तो फिर आत्मा जो है अपने सर्वगुणों शक्ति स्वरूप में स्थित रहती। छोटी सी बात हो या बड़ी हो, कुछ भी वार नहीं करती आत्मा पर। और अगर पढ़ते पढ़ाते नहीं तो फिर उल्टी दशा कहेंगे। उनको महारथी कहेंगे। अपनी दिल से पूछो, हम महारथी हैं? फलाने फलाने मिसल सर्विस करते हैं। अच्छे सर्विस करने वालों को देखो और पूछो, हम उनके मिसल सर्विस करते हैं? प्यादे कभी किसको ज्ञान सुना ना सके। अगर किसका कल्याण नहीं करते तो अपने को कल्याणकारी बाप का बच्चा क्यों कहलाना चाहिए, है ना। तो बाबा कहते अपने को बड़े बड़े बस टाइटल दें तो नहीं होगा, अपना समझना, चाहना और करना ये भी देखना है कि एक समान है या नहीं। समझ रहे हैं, अपने को महिमा भी कर रहे हैं, महारथी भी कहें, कल्याणकारी भी कहें, लेकिन कर्मों में देखने में न स्व उन्नति करते न किसी का कल्याण करते, तो फिर क्यों कहलाना चाहिए। तो बाबा कहते बाप तो पुरुषार्थ कराएगा। बाबा कहते बुरा तो नहीं लग रहा? <laughs> बाबा तो ज़रूर ऐसे फटकाएंगे कि पुरुषार्थ कराएंगे। इस यज्ञ सेवा में हड्डियां भी देनी चाहिए। बाबा कहते हैं फिर स्थूल सेवा भी करनी पड़े।
बाकी सिर्फ खाना पीना सोना वो सर्विस हुई क्या? इसलिए आए हैं क्या? हाँ, ब्रह्मा भोजन होता है, टोली होती है, खाना पीना और फिर घर में जाके आराम करना, ऐसे तो नहीं ना। हम ये जो संगम युग के सुख भी अनुभव करते हैं, ब्राह्मण परिवार के मिलन का सुख, प्रोग्राम, उमंग उत्साह का इतना प्रयोजन होता है, भट्टियाँ होती हैं, इनके पीछे भी उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है कि भरकर बरसें, फिर ऐसे सर्विसेबल कल्याणकारी बने। ऐसे तो जाकर प्रजा में दास दासी बनेंगे, है ना। सिर्फ खाया पिया और कुछ कमाया नहीं तो क्या बनेंगे? बाप तो कहते पुरुषार्थ कर नर से नारायण बनो। सपूत बच्चों को देख बाप भी खुश होंगे। लौकिक बाप भी देखते हैं ये तो बहुत अच्छा मर्तबा पाने वाला है, तो देखकर खुश होंगे। देखो लौकिक माता पिता के लिए भी कहते हैं कि बच्चे तो सब माता पिता के लिए समान होते हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो चार बच्चे हैं जो अच्छा मेहनत करता है, पद पाने लायक है, तो उसको देखकर जास्ती खुशी तो होती है। पारलौकिक बाप भी ऐसे कहते हैं, है ना, कि सपूत बच्चों को देखकर हमें खुशी होती है। बेहद का बाप भी कहते हैं हम तुमको विश्व का मालिक बनाने आए हैं, अब तुम औरों को भी बनाओ। बाकी सिर्फ पेट की पूजा करने से क्या फ़ायदा होगा? सबको सिर्फ यही बताओ कि शिव बाबा को याद करो। तो जिस जो कर्तव्य है वो तो करना पड़े ना, अनेकों की सेवा तो करनी पड़े। भोजन पर भी एक दो को बाप की याद दिलाओ तो सब कहेंगे इनके शिव बाबा से बहुत प्रीत है, है ना। भोजन पर जब बाबा की याद में भोजन करें, अपनी अवस्था से भी और इशारे से भी हर एक को बाबा की याद में बिठाएं, तो ये अनुभव होता आत्मा को कि इनकी शिव बाबा से बहुत प्रीत है। ये तो सहज है ना, इसमें क्या नुकसान है? टेव पड़ जाएगी, है ना। ये भी एक आदत है, आदत डालेंगे याद में भोजन करने की तो खाते रहेंगे और बाबा को भी याद करते रहेंगे। सारी बात तो आदत की है ना। तो अभी ऐसे श्रीमत प्रमाण आदतें बनानी है। दैवी गुण भी ज़रूर धारण करने हैं, है ना। जैसे कोई कहता है मेरी नेचर है ऊंचा बोलना, ऐसे हमारी नेचर बन जाए मीठा बोलना, धीरज धरना, हर्षित मुख रहना। तो बाबा कहते हैं ऐसी आदतें डालो। अभी तो सब पुकारते हैं हे पतित पावन आओ, तो ज़रूर है पतित है। शंकराचार्य भी शिव को याद करते हैं क्योंकि वही पतित पावन है। तो बाबा कहते चाहे कोई साधु संत हो, महात्मा हो, कोई भी हो, लेकिन पतित पावन तो वो नहीं है ना, है तो बाबा, वो भी उन्हीं को याद करते हैं।
आधा कल भक्ति करते हैं, फिर भगवान आते हैं। कोई को हिसाब का थोड़ी पता है, है ना। ये हिसाब भी हमें बाबा ने बताया है, कितने समय सुख की दुनिया चलती, भक्ति कब से शुरू होती, कितने समय चलती, फिर बाबा कब आते, फिर सदगति कब होती। तो ये सब भी ड्रामा प्रमाण हिसाब बना हुआ है, समय से पहले नहीं होता। बाप समझाते हैं यज्ञ तप दान से मैं नहीं मिलता हूँ। इसमें गीता भी आ जाती है, है ना। बाबा कहते हैं गीता में खुद लिखा है वेदों शास्त्रों से यज्ञ तप से नहीं मिलता हूँ। तो बाबा कहते वो शास्त्र भी उसमें आ जाता। ये शास्त्र आदि पढ़ने से कोई के सदगति नहीं होती है। गीता वेद उपनिषद सब हैं भक्ति मार्ग के। बाप तो बच्चों को सहज राजयोग और ज्ञान सिखलाते हैं, जिससे राजाई प्राप्त कराते हैं। ये संगम युग का राजयोग और ज्ञान तो न्यारा है, इससे तो बिल्कुल राजा ही मिलते। बाकी सारे शास्त्र यज्ञ तप तो भक्ति मार्ग के हैं, उसमें तो भक्ति सीखते, कोई सदगति नहीं होती। इनका नाम ही है राजयोग। इसमें पुस्तक की कोई बात नहीं। टीचर स्टडी कराते हैं पद प्राप्त कराने के लिए, तो Follow करना चाहिए। सबको बोलो शिव बाबा को याद करो, वो हम सब आत्माओं का बाप है, है ना। तो बाबा कहते कल्याण करने के लिए हर एक आत्मा का अटेंशन, उसका ध्यान किस तरफ मोड़ना है, बाबा की तरफ, है ना। कहो अपने मन बुद्धि को समेट कर आत्मा समझ बाप को याद करो। शिव बाबा को याद करने से विकर्म विनाश होंगे। एक दो को सावधान कर उन्नति को पाना है। सावधान माना अटेंशन प्लीज़, है ना। जितना एक दो का सा, एक दो का अटेंशन बाबा की तरफ खिंचवाएंगे, आत्मिक स्थिति में स्थित होने का इशारा देंगे, तो अपनी भी उन्नति उसमें होती जाती। जितना याद करेंगे उतना अपना ही कल्याण है। याद की यात्रा से सारे विश्व को पवित्र बनाएंगे। याद में रहकर भोजन बनाओ तो उसमें भी ताकत आ जाएगी, है ना। हर चीज़ में ताकत भरना है तो याद में करो, है ना। कहते हैं बच्चों को शक्ति भरनी है तो दृष्टि में बाबा को रखकर और फिर बच्चों के लिए भोजन बनाओ, बच्चों को दृष्टि दो। कोई भी कार्य करते हो बाबा की याद में करेंगे तो भले ही जिनके सम्मुख कर रहे हैं वो देहधारी है, लेकिन उसको भी वो शक्ति मिलेगी।
इसलिए तुम्हारे ब्रह्मा भोजन की बहुत महिमा है। वो भक्त लोग भोग लगाते हैं तो भी राम राम कहते रहते हैं, राम नाम का दान देते हैं, है ना। वो राम राम कहते हैं तो दूसरे को भी राम नाम का दान दिया, क्योंकि जो जैसा करता है वो सिखाता भी चला जाता है, उसको देखकर और भी करते हैं। तो बाबा कहते हैं ऐसे ही तुम हर चीज़ बाबा की याद में करो, हर कर्म करते बाबा की याद में रहो, तो अनेकों को फिर वो इशारा मिलेगा कि उनको भी बाबा की याद में रहना है। तुमको तो बुद्धि में घड़ी घड़ी बाप की याद रहनी चाहिए, बुद्धि में सारा दिन ज्ञान रहना चाहिए। बाप के पास सारी रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान है ना, ऊंचे ते ऊंचा भगवान है। तुम उनको याद करेंगे तो ऊंच पद प्राप्त करेंगे। जो जिसको याद करते उसके जैसा बनते हैं। तो ऊंचे ते ऊंचे भगवान को याद करने से हम भी ऊंच बनेंगे तो ऊंच पद प्राप्त करेंगे। फिर दूसरे किसको याद ही क्यों करें? बाप कहते सिर्फ मुझे याद करो तो दूसरे सब छोड़ने पड़ते हैं। ये है अव्यभिचारी याद, है ना, एक की याद। एक की याद से सब कुछ प्राप्त होता, सर्व का भी कल्याण होता। जो हम देहधारी को याद करेंगे तो उसका कल्याण नहीं होगा, लेकिन शिव बाबा को याद कर कर हर कर्म करेंगे तो देहधारी भी हमसे जो प्रेरणा लेगा उससे उसका कल्याण होगा। अगर याद नहीं पड़ती तो गांठ बांध लो। पहले कोई बात याद रखने के लिए गांठ बांधते थे ना। अपनी उन्नति के लिए, ऊंच पद पाने के लिए पुरुषार्थ ज़रूर करना है। हमको भी टीचर बनाने वाला शिव बाबा हमारा टीचर है। तुम सब पंडे हो ना, पंडों का काम है रास्ता बताना। इतना सारा ज्ञान पहले थोड़ी तुम्हारे में था। तो बाबा कहते हैं ये भी हमें रास्ता बताने वाले ने, सुप्रीम पंडे ने, है ना, मास्टर पंडा बना दिया। सब कहते हैं पहले तो जैसे पाई पैसे की पढ़ाई थी, सो तो ज़रूर होगा। ड्रामा अनुसार कल पहले मिसल पढ़ते रहते हैं, है ना। शुरू के चैप्टर तो ए बी सी वाले ही होंगे ना, बाद में आगे आगे बड़ी बातें होती हैं। तो कहेंगे ना पहले इनका ज्ञान भी बहुत साधारण था, धीरे धीरे रिफाइन। तो बाबा भी ऐसे धीरे धीरे समझाते हैं। सो तो ज़रूर होगा। ड्रामा अनुसार कल पहले मिसल पढ़ते रहते हैं। जैसे ड्रामा अनुसार कल पहले पढ़ा था, पहले छोटी पढ़ाई, फिर धीरे धीरे और गुह्यते गुह्य सुना, ऐसे अभी भी सुनते हैं। फिर कल्प के बाद भी ऐसे ही पढ़ेंगे। पिछाड़ी में तुमको सब साक्षात्कार होंगे। साक्षात्कार होने में देरी नहीं लगती है।
बाबा को जल्दी जल्दी साक्षात्कार होते गए, फलाना फलाना राजा बनेंगे, ये ड्रेस होगी, है ना। साक्षात्कार का क्या है, एक ही सेकंड में कितने भी दृश्य देख लेंगे। तो बाबा कहते वो तो अंत में हो जाएंगे, पहले अवस्था बनाओ। शुरू में बच्चों को बहुत साक्षात्कार होते थे, फिर अंत में बहुत होंगे, फिर याद करेंगे, है ना, कि बाबा ने मुरली में ये बताया था। हर बात होती है तो यही तो सोचते हैं ना, बाबा ने बताया था। तो ऐसे अंत में साक्षात्कार भी होंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, भोजन पर एक दो को बाप की याद दिलाओ, याद में भोजन खाओ, एक शिव बाबा से ही सच्ची प्रीत रखो। यज्ञ सेवा में हड्डियां देनी है, बाप का पूरा मददगार बनना है। आज एक और लॉटरी है। आज सभी गोप गोपियों प्रति मातेश्वरी जी के हस्तों से लिखा हुआ याद पत्र है 1961 का। मम्मा ने हाथों से पत्र लिखा है गोप गोपियों के प्रति। सभी गोप गोपियां बैठे ना, तो आज मम्मा का संदेश सुनेंगे। तो मम्मा कहते हैं, सभी गोप गोपियों प्रति अति याद प्यार। बाद समाचार कि आप सब गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान अपनी जीवन में सफलता को पाते रहते हो ना, क्योंकि पवित्रता ही सफलता का आधार है। तो गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए कमल फूल समान रहने वाले बाबा के बच्चे ज़रूर सफलता पाते रहते हैं। लाडली गोप तो अब सर्विस को अच्छी रीति उठाने के पुरुषार्थ में लग गए हैं। बहुत अच्छा है, है ना। गोपों पर जिम्मेवारी है सर्विस को उठाने की, क्योंकि गोप ही है ना अपना सर्वस्व स्वाहा करते, जिससे सर्विस की वृद्धि होती। आखिर भी अपने परम पूज्य बाप का परिचय सबको मिलना ही है। ये तो जानते हो कि इस ऊंच प्राप्ति को कोटों में कोई ही पा सकेंगे। ये भी जानते हैं कि सब तो कोई बाबा को ठीक से जानना पहचानना ये सबके पार्ट में नहीं है। जो दैवी कुल की आत्माएं हैं, जो कोटों में कोई है वो ही पाएंगे, ये भी पता है।
परंतु ऐसे फूल ज़रूर निकलेंगे तो ना, और ऐसे फूलों को ढूंढने के लिए संदेश तो सबको देना होगा। अच्छा, तेज रफ्तार से सर्विस को बढ़ाते चलो। खजाना अविनाशी ज्ञान धन का तो बहुत अनोखा है, है ना। ऐसा खजाना तो कभी मिला नहीं। ऐसा खजाना जो जितना बांटो तो और ही बढ़ता है, अखुट है, जो बाप द्वारा सभी बच्चों को मिलता ही रहता है, है ना। एक तो खजाना देने वाला अखुट है और फिर जितना बांटो उतना बढ़ता है। ऐसा खजाना कभी देखा नहीं। कोई इसे प्राप्त कर ले तो जन्म जन्मांतर के लिए मालामाल बन जाए। फिर ये अविनाशी खजाना है। शरीर छूटेगा पर ये खजाना जो है ये साथ जाएगा। ये चीज़ ही ऐसी है। कहो लाडले गोप गोपियाँ, ठीक बात है ना। <laughs> आप सभी गोप गोपियाँ अतीन्द्रिय सुखमय जीवन के अनुभव से जीवन बिताते चलते चलो, है ना। गोपी वल्लभ के गोप गोपियों का गायन क्या है? हम ही बच्चे अतीन्द्रिय सुखमय जीवन का अनुभव करते हैं। तो मामा भी मुबारक देते हैं कि आप अतीन्द्रिय सुखमय जीवन के अनुभव से जीवन बिताते चलो। देखो लाडले गोप गोपियों, अब इस ब्राह्मण कुल की वृद्धि होने में ही सबका कल्याण है, क्योंकि ब्राह्मण कुल की वृद्धि हो तब तो फिर सतयुग आए ना, फिर तो ब्राह्मण सो देवता अवश्य बनेंगे, है ना। ब्राह्मण जब पूरे बन जाएं, जितने जितने बनने हैं उतने बन जाएं, तब तो फिर ब्राह्मण सो देवता बनेंगे। जैसे कई अपने गृहस्थ व्यवहार में रहते भी ब्राह्मण कुलवंशी बनकर चल रहे हैं, रहते भले गृहस्थ व्यवहार में हैं लेकिन पक्के ब्राह्मण हैं, अर्थात गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र रहते हैं। हम एक बाप के बच्चे हैं, ऐसी पवित्र धारणा में रहते हैं। एक बाप के बच्चे माना भाई भाई की दृष्टि पक्की है। बाकी सभी को उस परमपिता बाप के डायरेक्शन पर ही चलना है। इसको ही श्रीमत पर चलना कहा जाता है। ऐसी धारणा में चलने वालों को ही ब्राह्मण कुल वंशी कहा जाता है। आप कहाँ रहते हैं से अंतर नहीं है, कैसे रहते हैं। अगर पूरे धारणा मूर्त होकर रहते हैं तो ब्राह्मण कुल आभूषण है, ब्राह्मण कुल वंशी है, ब्राह्मण कुल को भी आप पर नाज है।
तो बाबा कहते जबकि अब वही बाप टीचर सतगुरु बना है, धर्मराज भी है, तो क्या ना उनकी गोद का बच्चा बन अपना पूर्ण पवित्रता का अधिकार ले लेना चाहिए, है ना। देने वाला आया है और क्वेश्चन पेपर भी उसी ने सेट करना है, तो फिर अब तो पढ़ ही लेना चाहिए, अब तो अपना अधिकार ले ही लेना चाहिए। धर्मराज भी बाबा ही है, जिससे ही भविष्य में सुख शांति का पूरा अधिकार प्रारब्ध रूप में प्राप्त हो जाता है। अभी पूरा बाप का बनने से फिर पूरा वर्षा बाप से मिल जाता। 21 जन्म का अटल अखंड सुख शांति पवित्रता संपन्न राज्य। कहो लाडले गोप गोपियों, ऐसे सहज राज को समझ गए हो ना, है ना। बाप का बनकर अपना वर्षा ले लेना है, ये सहज राज है। जीते जी मरने अथवा मरजीवा बनने में डरते तो नहीं हो ना, क्योंकि ये जो जीते जी मरना है ये तो अमरलोक में जाने की सीढ़ी है, है ना। 21 जन्म अकाल मृत्यु से बचना है, तो ये मरना तो बहुत अच्छा है ना। आज ये पत्र हर एक अपने अपने नाम से समझे, है ना, समझे कि मुझे इंडिविजुअल मिला है, मम्मा ने मेरे लिए लिखा है, और अपना पत्र समझ कर पढ़े अथवा सुने, और माँ का प्यार भी हर एक अपने नाम से पाए, है ना। ऐसी मीठी माँ का पत्र कभी मिला था? हर एक गोप गोपी प्रति नाम सहित माँ का अत्यंत प्यार। अच्छा, अपना सौभाग्य ऊंच बनाने के पुरुषार्थ में तीव्र वेग से लगे रहना ही कल्याणकारी बनना है। स्व कल्याण किया माना विश्व कल्याण की तैयारी की, जबकि अभी पता चला है कि स्वयं परम पिता ऊंच वर्षा देने आए हैं, तो लेकर ही रहना है, अभी नहीं तो कभी नहीं। अच्छा, छुट्टी लेते हैं। ओम शांति। वरदान है आज का, अविनाशी प्राप्ति के आधार पर सदा संपन्नता का अनुभव करने वाले प्रसन्न चित्त भव। बाबा कहते संगम युग पर डायरेक्ट परमात्मा प्राप्ति है, वर्तमान के आगे भविष्य कुछ भी नहीं है। अभी तो ईश्वरीय प्राप्ति है, कल तो दैवी प्राप्ति होगी। तो वर्तमान ऊंचा या भविष्य? इसलिए आपका गीत है जो पाना था वो पा लिया। हम कोई सत्युग के भी इंतज़ार में नहीं हैं, हम तो संपन्न संपूर्ण हैं।
इस समय का गायन है, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। ये अविनाशी प्राप्तियां हैं। इन प्राप्तियों से संपन्न रहो तो चलन और चेहरे से सदा प्रसन्नता की विशेषता दिखाई देगी, है ना। जब अंदर रियलाइजेशन होती है कि हम तो ईश्वरीय प्राप्ति से संपन्न आत्माएं हैं, तो चेहरे और चलन में प्रसन्नता दिखाई देती। कुछ भी हो जाए, सर्व प्राप्तिवान अपनी प्रसन्नता छोड़ नहीं सकते, क्योंकि प्रसन्नता कब छूटती या गायब हो जाती? जब अप्राप्ति की भावना आती है। जब अंदर हृदय फुल है, अंदर आत्मा को जैसे निश्चय है कि मुझे तो जो पाना था वो पा लिया, तो खुशी कभी गायब नहीं होती। स्लोगन है, परमात्मा प्यार के अनुभवी बनो तो कोई भी रुकावट रोक नहीं सकती। परमात्मा प्यार में सब कुछ समाया हुआ है, शक्ति, बल, सकाश, युक्ति। तो जो परमात्मा प्यार के अनुभवी हैं, कोई रुकावट आए उससे पहले ही रुकावट को पार करने की युक्ति और बल बाबा से वो ले लेते, क्योंकि प्यार वाले को बाबा कभी, है ना, रुकावट में नहीं देख सकते। तो परमात्मा प्यार की अनुभवी आत्माएं रुकावट आने से पहले ही रुकावट से पार जाने का बल और विधि युक्ति बाबा से ले लेते। तो रुकावट उनके लिए आए भी तो भी वो रुकावट से परे जाकर, है ना, उसको पार कर लेते। तो उनके लिए रुकावट रुकावट नहीं, वो तो और ही परमात्मा प्यार में उड़ने की सीढ़ी बन जाती। अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। आज के पॉइंट है, कोई भी आपके समीप संपर्क में आए तो महसूस करे कि ये रूहानी है, अलौकिक है। अपने पूर्वजपन की स्मृति से सभी आत्माओं की पालना शांति की शक्ति से करो, है ना। मैं पूर्वज आत्मा हूँ, मुझे इस आत्मा को भरपूर करना है। इस स्मृति से हर एक की झोली परमात्मा शांति और शक्ति से भरते जाओ। पूर्वज को पता होता है ना, मुझे देना है, इन्हें लेना है, तो उस दातापन की भावना में स्थित हो जाओ। आपका फर्ज है अशांति के वायुमंडल में आत्माओं को शांति का दान देकर उनमें शांति की, सहन शक्ति की हिम्मत भरना, है ना। हमारा फर्ज है, पूर्वज का फर्ज होता है देना, है ना। जैसे कोई लौकिक रीति से बड़ा होता है तो उसको पता है ना ये छोटा है, इसे मुझे देना है। ऐसे आत्मिक दृष्टि से हम पूर्वजों को हर एक की शांति शक्ति से झोली भरनी है।
इसके लिए अपनी वृत्ति द्वारा, मनसा शक्ति द्वारा विशेष सेवा करो। विशेष दाता बन, हर एक को शांति शक्ति का दान दो। लाइट हाउस बन, सर्व को शांति की लाइट दो। अच्छा, ओम शांति।